Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Physics chapter gravitation की सेकेंड क्लास आपके सामने है। आज हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल पढ़ने वाले हैं और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को पढ़ने के लिए हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होता है। तो हम यहाँ जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ग्रेविटेशनल फील्ड क्या हुआ करता है। ओके, ग्रेविटेशनल फील्ड। बच्चों, आपको कल अर्थ को लेकर के बताया गया है कि अर्थ एक दूरी तक किसी बॉडी पर कोई भी ऑब्जेक्ट होगा उस पर फोर्स लगाएगी। बोलिए, लगाएगी कि नहीं लगाएगी? और वो बॉडी भी equal amount of force exert करेगी। दोनों के फोर्स अमाउंट वाइज इक्वल होते हैं बट डायरेक्शन वाइज अलग-अलग होते हैं। और आपने देखा कि लगने वाला force equal to G M one M two upon R square. अगर मैं आर को इन्फानाइट कर दूं तो फोर्स कितना हो जाएगा? जीरो। क्लियर कि नॉट क्लियर? और आपको दिख रहा है कि अगर आर इंक्रीज करेगा तो एफ जो है डिक्रीज करेगा, क्योंकि एफ इनवर्सली कनेक्टेड है स्क्वायर लॉ से, इनवर्स स्क्वायर लॉ। यस कि नो? मतलब डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ फोर्स की वैल्यू कम होती जाएगी। यस, मतलब आप समझ सकते हैं कि एक अगर आपके पास में मासिव बॉडी है, कोई मास एम है, तो अपने चारों तरफ एक सर्टेन डिस्टेंस तक ये अपना रीजन ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट करता है और इस रीजन में अगर कोई भी ऑब्जेक्ट आ जाए तो ये उस पे क्या लगाएगा? फोर्स लगाएगा। यस और नो? ये फोर्स लगाएगा। तो बेटा जहां तक ये अपने फोर्स को एग्जर्ट कर सकता है उस रीजन को हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड। क्या बोलते हैं? ग्रेविटेशनल फील्ड। क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ। So the distance up to which a given mass can exert its effect कह लीजिए या इट्स फोर्स कह लीजिए, that region is called gravitational field. The space, हाँ यहाँ देखिए, द स्पेस और surrounding of a material body in which gravitational force of attraction can be experienced. देखिए मैंने क्या कहा यहाँ पे, gravitational force of attraction can be experienced. मैंने ग्रेविटी नहीं कहा है क्योंकि ग्रेविटी वर्ड अर्थ के लिए है एंड ग्रेविटेशनल फोर्स सबके लिए है।
can be experience is called its gravitational field. Clear कि नॉट क्लियर? मतलब सराउंडिंग, चारों तरफ का वो एरिया जहाँ तक कि ग्रेविटेशनल फोर्स को एग्जर्ट किया जा सके, एक्सपीरियंस किया जा सकते किसी बॉडी के अराउंड, तो उस जगह को, उस रीजन को हम क्या बोलते हैं? ग्रेविटेशनल फील्ड बोलते हैं। So this region is called gravitational field. तो ये कोई क्वांटिटी नहीं है ग्रेविटेशनल फील्ड, ये जगह है, ये एरिया है। तो जैसे ही आप कभी बोले कि वहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड है, तो आपके ध्यान में आना चाहिए कि कोई जगह है, वहाँ पे कोई बैठा होगा जो अपना फील्ड दे रहा होगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? ओके, अब बात, बात आती है ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी की। अब इंटेंसिटी का मतलब समझिए, इंटेंसिटी, इंटेंसिटी बहुत हाई है, इंटेंसिटी बहुत लो है, इंटेंसिटी काफ़ी लो है। तो इसको ऐसा समझिए कि आपके पास कोई डीजे बूफर है, ओके, और आपको पता है कि डीजे बूफर से बड़ी जोर की आवाज़ निकलती है। ये देखिए डबल साउंड बॉक्स वाला आपके पास में बूफर है, एक ऊपर है एक नीचे है, और इनसे बड़ी जोर की आवाज़ निकलेगी। बोलिए ऐसा नो। अब आप देखिए, यदि इसका एक रीज़न है जहाँ तक इसकी आवाज़ जा सकती है, 500, 600, 800 मीटर, वहाँ तक इसकी आवाज़ जा सकती है। अब यदि मैं बात करते जाऊँ दूरी की, तो जो सबसे इसके पास में रीजन होगा वहाँ पर इसकी आवाज़ का इफेक्ट या फोर्स सबसे ज़्यादा होगा। बोलिए ऐसा नो? मतलब यहाँ पे इंटेंसिटी सबसे हाई होगी, फिर इंटेंसिटी और कम, फिर और कम, फिर और कम, फिर और कम। इस तरीके से फोर्स की वैल्यू कम होती जा रही है। हो रही कि नहीं हो रही है? तो कहने का मतलब है डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ फोर्स भी कम होता जाता है। तो इस चीज को हम किस पे निकालते हैं? इंटेंसिटी पे निकालते हैं। इस चीज को हम किस पे निकालते हैं? इंटेंसिटी। समझिए, तो मैंने साउंड के इससे एग्जांपल दिया। अब देखिए मास के उससे, अगर आपके पास कोई मासिव बॉडी रखी हुई है, ओके, तो मासिव बॉडी के कारण हर पॉइंट पर इंटेंसिटी अलग-अलग होगी। बोलो यस कि नो? जैसे साउंड की इंटेंसिटी अलग-अलग होती है, वैसे हर पॉइंट पर इंटेंसिटी अलग-अलग होगी। जितना पॉइंट आप पास में जाएँगे मास के, उसकी इंटेंसिटी उतनी बढ़ती जाएगी। बोलिए यस और नो? अब इंटेंसिटी को डिफाइन कैसे करते हैं? What is gravitational field intensity at a point? So gravitational field intensity का मीनिंग है बेटा so simple, the amount of force, the amount of force realized by a unit mass. बोलो क्लियर बेटा? यूनिट मास, यूनिट मास जितना फोर्स रियलाइज करेगा उसको बोलते हैं gravitational field intensity at that point. Clear कि not clear? At that point. कुछ ऐसा समझिए कि आपके पास में ये एक एलिफेंट बैठा हुआ है, बड़ा सा हाथी, और यहाँ पर आपके पास में एक छोटा सा डॉगी बैठा हुआ है। आपने दोनों से तीन मीटर की डिस्टेंस पर आपने दोनों की इंटेंसिटी निकाली है। क्या निकाली? दोनों की इंटेंसिटी। तो इसकी इंटेंसिटी सेम डिस्टेंस पर हाई होगी और इसकी इंटेंसिटी क्या होगी बेटा? लो होगी। मतलब इसका इस पॉइंट पर ग्रेविटेशनल फील्ड के कारण फोर्स ज़्यादा बनेगा पर यूनिट मास पर, और इसमें यूनिट मास पर फोर्स कम बनेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? सो सिंपली क्या है बेटा ये? ये force acting on unit mass है। क्या है? Force acting on unit mass. Clear कि नॉट क्लियर? तो देखिए, अगर कोई एम मास का मासिव बॉडी है, उससे आर डिस्टेंस पर, बेटा इसको कैपिटल एम ले लो, अगर आर डिस्टेंस पर कोई स्मॉल मास एम रखा हुआ है तो देखिए स्मॉल मास एम पर काम करने वाला फोर्स कितना होता है बेटा? एफ। क्लियर? तो यूनिट मास पर काम करने वाला फोर्स कितना होगा? F upon M. Okay, तो यूनिट मास पर काम करने वाला फोर्स कितना होगा? F upon M. Clear कि not clear? So unit mass पर लगने वाले फोर्स को ही the force realized by unit mass at a given point is called gravitational field intensity at that point. So I is equals to F by M. तो फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन कहाँ लगेगा बेटा? उस पे अंदर की ओर, बड़े वाले मास की ओर। तो हमेशा याद रखिएगा ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी हमेशा अंदर की ओर होती है। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो इसकी यूनिट क्या बनेगी? न्यूटन पर किलोग्राम, क्योंकि फोर्स की यूनिट न्यूटन, मास की किलोग्राम। चलिए डेरिवेशन कर देते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पे डिस्टेंस दोनों के सेंटर की आर है तो कितना फोर्स बनेगा बेटा? वन अपॉन एम को साइड कर लीजिए, फोर्स की वैल्यू पुट कर दीजिए, G capital M small M upon दोनों के बीच के डिस्टेंस का स्क्वायर। क्लियर? आर का स्क्वायर। यस और नो? स्मॉल एम से स्मॉल एम क्या हो गया? Cancel. So answer capital G M upon R square, this is called I. Okay, ये क्या है? आई। तो ये इसका स्केलर फॉर्मूला हो गया G M upon R square.
Any problem? ध्यान से देखिए, जो हम लोगों ने ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पढ़ा था अर्थ की सरफेस पे, वो था capital G M E upon radius of earth का स्क्वायर। याद है कुछ? तो ये भी वैसा ही फॉर्मूला है बिल्कुल। दोनों की यदि यूनिट निकाली जाए तो न्यूटन पर किलोग्राम आपने बनाया था, इसकी भी सॉल्व करके जो फॉर्मूला बन रहा है और जो डायमेंशन फॉर्मूला बनेगा दोनों सेम बनेगा। मतलब ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन दोनों डायमेंशनली इक्वल हैं। क्लियर? क्लियर हो गया? बट यहाँ पे एक्चुअली ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन था तो इसलिए हम इसको लिखते थे मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसकी यूनिट को, ठीक है। जबकि यहाँ पे ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी है तो इसको हम क्या लिखेंगे, न्यूटन पर किलोग्राम बन जाएगा बेटा। यस, तो ये हो गया हमारे पास में फॉर्मूला, देख लीजिए। Definition, it is defined as the gravitational force experienced by a unit mass placed at any point in the gravitational field, in the gravitational field of any point. मतलब किसी यूनिट मास के द्वारा कितना फोर्स रियलाइज हो रहा है उस पॉइंट पर, the amount of that force realized by a unit mass is called gravitational field intensity. Clear कि नॉट क्लियर? क्योंकि किसी भी पॉइंट पर लगने वाले फोर्स का सबसे बेहतर अंदाजा यूनिट मास ही कर सकता है। That's why we taking here unit mass. Okay, so F upon M by the formula, ये आ गया बेटा G M upon R square. So in vector form, अब वेक्टर फॉर्म में लिख दिया जाए I equal to G M upon R square, तो आपने देख लिया I equal to capital G M upon R square. ये किस फॉर्म में था? स्केलर फॉर्म में। अब वेक्टर फॉर्म की यदि बात की जाए तो I vector equal to G M upon R square. अब वेक्टर लगाना है, देखिए ध्यान से। अभी आपने देखा कि टोटल वेक्टर यदि डिस्टेंस are है तो बाहर साइड का वेक्टर क्या बनेगा बेटा? Vector r. तो इसका यूनिट वेक्टर क्या बनेगा बेटा बाहर साइड का? Are cap. अगर कंप्लीट वेक्टर आर है तो इसका यूनिट वेक्टर क्या बनेगा बेटा? आर कैप बनेगा। तो यदि मैं पीछे साइड का वेक्टर जनरेट करता हूं, क्योंकि इंटेंसिटी तो पीछे की तरफ लगती है, तो इसका वेक्टर क्या बनेगा? Unit vector minus R cap. तो इंटेंसिटी क्योंकि अंदर की तरफ लग रही है, तो यदि मैं वेक्टर फॉर्म में लिख सकता हूं इसको, तो मुझे यहाँ पे माइनस आर कैप लगाना पड़ेगा। Okay, so minus G M upon R square R cap. Clear? SI unit newton per kilogram कह लीजिए, या और सिंप्लीफाई करेंगे तो वही आ जाएगी जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की थी, metre per second square. Dimension formula वही आएगा एक्सेलरेशन के जैसा, एल टी की पावर माइनस टू, तो एम की जगह जीरो लगा दो, एल की जगह वन, टी की पावर माइनस टू। क्लियर की not clear? So this is dimension formula. Clear?
Yes, so we're talking about gravitational field intensity. It is a vector quantity and it always directed toward the center of the gravity of the body whose gravitational uh, whose gravitational field is considered. समझ में आ गया? ये हमेशा जिस आप मासिव बॉडी की बात कर रहे हो, जिसका आप फील्ड ले रहे हो, जिसका फील्ड निकाल रहे हो, उसके सेंटर की तरफ लगेगी इसकी इंटेंसिटी। क्लियर बेटा? मैं एक चीज़ यहाँ पे आपको कंफ्यूजन क्लियर कर देना चा, कर देना चाहूँगा। जैसे आपके पास में दो बॉडी है बेटा, एक बॉडी का मास m1 है और r distance पर एक दूसरी बॉडी रखी है जिसका मास कितना है बेटा m2। Clear? तो बेटा समझिए कि बॉडी m1 का r distance पर जो फील्ड निकलेगा बेटा, सपोज it is I1, तो बेटा जो यहाँ पे फील्ड निकलेगा इस पॉइंट पर, सो I1 equal to निकलेगा G M one upon R square. समझ में आया बेटा? क्या निकलेगा? G M one upon R square. और एम टू बॉडी का जो फील्ड निकलेगा बेटा एम वन के ऊपर, वो कहलाएगा आई टू, सेकेंड बॉडी का field, that is equals to G M two upon R square. समझ रहे हैं आप? तो फील्ड उस मास का निकालना होता है जिसकी आप बात कर रहे होते हैं, ठीक है ना? इस चीज में सावधानी बरतिएगा कि आपको फील्ड किसका लेना है। क्लियर हुआ क्या कि नहीं हुआ? और एक चीज और बता दूं यहाँ पे कि intensity is equals to force upon mass, intensity is equals to force upon mass. Clear? तो यहाँ पे intensity equal to force upon mass, तो force equal to mass into intensity, force equal to mass into intensity. Clear? तो देखिए अब मैं एक चीज बता रहा हूं आपको, एम वन की इंटेंसिटी की वजह से एम टू पर लगने वाला फोर्स, तो बेटा एम टू पर लगने वाला फोर्स एफ इक्वल टू किस मास की बात कर रहे हो? एम टू। किस इंटेंसिटी में रखा है? I one में। किस में रखा है बेटा? I one में। सो फॉर्मूला क्या बनेगा? M two into I one की वैल्यू पुट कर दीजिए, क्या है? G M one upon R square. तो क्या बन गया बेटा? G M one M two by R square. आ गया समझ में? क्या यही फॉर्मूला था? क्लियर है? सिमिलरली आप एम टू की इंटेंसिटी की वजह से एम वन पर कितना फोर्स लगेगा, तो अभी पढ़ा देखिए फॉर्मूला क्या होता है, F equal to M I, F equal to M I. तो अगेन एफ इक्वल टू किस बल, किस पर फोर्स? एम वन पर। किसकी इंटेंसिटी में रखा है? आई टू की इंटेंसिटी में। So M one into I two की इंटेंसिटी कितनी निकल रखी है? G M two upon R square. तो मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या बन जाएगा? G M one M two by R square. Done.
ये हो गया आपका formula G M one M two upon R square. तो आपने देखा कि दोनों फोर्स एक दूसरे के इक्वल और अपोजिट हैं। ठीक है बेटा, हम्म, क्योंकि इंटेंसिटी की डायरेक्शन में ही फोर्स लगेंगे। क्लियर है? तो जो अपना एफ वन फोर्स है ये अंदर की ओर लगेगा और एफ टू फोर्स ये इसको खींचेगा अंदर की ओर। Any problem? तो ये हमारा ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी हो गई। So it is a vector quantity, वही मैं बता रहा था। It is always directed toward the centre of the gravity of the body whose gravitational field is considered. जिसके आप फील्ड की बात कर रहे हैं उसके अंदर की ओर इसको आप कंसीडर करेंगे। Clear? As by definition I is equal to F by M, F equal to M I. मैंने तो इसका आपको प्रूफ तब करके बता दिया। I is equals to force upon mass, test mass, जिस पर आपको इंटेंसिटी निकालनी है, तो force vector equal to M into I vector. Clear? तो मतलब फोर्स क्या होता है? फोर्स जो होता है वो इंटेंसिटी का टाइम मास होता है, उतने टाइम मास से मल्टीप्लाई हो जाता है। Clear? So force at, uh, force on a point mass m is multiplication of intensity of the field and mass of the point mass. Clear कि not clear? If you talking about infinity, तो r equal to infinity हो जाएगा। तो अभी अपन ने पढ़ा इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, G आपका वो जो भी मास है अपॉन r का स्क्वायर। तो r की वैल्यू अगर आप इन्फिनिटी रखेंगे तो इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो। मतलब इन्फिनाइट पर कोई इंटेंसिटी काम नहीं करती है। Clear? Now gravitational field intensity actually एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए अगर अलग-अलग इंटेंसिटी सुपर इम्पोज हो रही हो एक ही पॉइंट पर, तो जो नेट इंटेंसिटी होगी वे सभी इंटेंसिटी का क्या होगी, vector sum. It will be the vector sum of all the intensity. Clear? So gravitational field intensity due to different point masses can be calculated by vector sum of different intensities, right? Yes. Next, as I equal to GM upon R square, ये तो मैंने पढ़ाई दिया आपको, I equal to GM upon R square, and gravitational acceleration is also GM upon R square. Okay, हाँ, GM upon R square earth के लिए। So I equals to G, है ना? Yes, I equals to G. Thus the gravit-, intensity of gravitational field at a point in the field is equal to acceleration of test mass placed at that point. मतलब किसी पॉइंट पर एक्सेलरेशन और उस पॉइंट पर ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी इक्वल होती है। क्लियर? हाँ, न्यूमेरिकल इक्वल है, है ना? चलिए क्लियर।
क्लियर बेटा? यस, ओके। अब इस चीज को याद रखिए स्फेरिकल शेल के लिए, स्फेरिकल शेल के बाहर जो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होती है, ये कोई शेल है तो शेल, खोखला शेल जो होता है, इसका पूरा मास क्या हो, कहाँ पे होता है? बाहर होता है। तो इसका यदि मास m है तो वो बाहर होगा, बाहर ही इसके बैठा होगा, तो इसके कारण इंटेंसिटी कितनी निकलेगी? Outside shell G M upon R का स्क्वायर, ठीक है ना। अगर आपका जो पॉइंट है वो सरफेस के ऊपर है, क्योंकि देखिए अभी आपने क्या लिया है, पॉइंट बाहर लिया है, इस पॉइंट पर आपने मास अपना लिया है, टेस्ट मास, तो डिस्टेंस आर है, तो G M upon small R square. अगर आप सरफेस की बात करेंगे तो स्मॉल आर किसके ऊपर आ जाएगा, सरफेस के इक्वल, यानी कैपिटल आर के इक्वल, तो बन जाएगा G M upon capital R square. Clear बेटा? और अगर आप किसी खोखले गोले के अंदर इंटेंसिटी निकालेंगे तो बेटा देखो इसके अंदर तो कोई मास ही क्रिएट नहीं होगा, मतलब मास कितना है, जीरो, मतलब intensity equal to G into mass की जगह जीरो अपॉन आर स्क्वायर, जो भी होगी इनर रेडियस, तो आंसर कितना आ जाएगा बेटा, जीरो। मतलब खोखले गोले के अंदर कोई इंटेंसिटी नहीं है, इंटेंसिटी जीरो, फिर एकदम से बढ़ जाएगी सरफेस पर, फिर धीरे धीरे कम होगी, धीरे धीरे क्या होगी, कम होगी रेडियस के साथ स्क्वायरिक अनुपात में। क्लियर? सो ये हो गया हमारा काम खत्म ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी का। ओके, तो gravitational potential energy, sorry gravitational intensity यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। अब हम अगला टॉपिक आ रहे हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल पे। चलिए देखते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता है। देखिए ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को सबसे पहले आप सरल शब्दों में समझिए फीलिंग के साथ। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, मैं सीधे जीपी लिख रहा हूँ, इतना ज़्यादा कौन लिखे। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ये मान लीजिए बेटा ये एक बड़ी सी मासिव बॉडी है, है कि नहीं है बेटा? ओके, ये मासिव बॉडी है। अब सपोज अर्थ ही समझ लो कुछ देर के लिए, आप, आप इसको अर्थ समझ लें, तो आप देखेंगे कि यदि ये अर्थ के रिस्पेक्ट में अर्थ का सेंटर है, मास ऑफ अर्थ, और इसके अंदर रखी हुई हर बॉडी को अर्थ अपने सेंटर की ओर खींचने का प्रयास करती है, करती कि नहीं करती है?
ठीक है। तो कोई चीज अगर सेंटर की ओर खींचे आ रही है, इसका मतलब उसकी एनर्जी नेगेटिव है। ये एक नई बात मैंने आपके सामने कही। अगर कोई किसी चीज की तरफ खींचे आ रही है, इसका मतलब उसकी एनर्जी क्या है बेटा? नेगेटिव है। क्लियर कि नॉट क्लियर? ठीक है। अब देखिए, अगर वो चीज इन्फिनिटी पे थी, किस पे थी? इन्फिनिटी पे थी, तो इन्फिनिटी पे अर्थ से इसका कोई लेना देना नहीं था। तो इन्फिनिटी पे इस पर लगने वाला फोर्स भी कितना था उस मास पर? जीरो। उस पर लगने वाली इंटेंसिटी भी कितनी थी? जीरो। और यदि मैं बोलूं कि इन्फिनिटी के इस पॉइंट पर इस बॉडी की एनर्जी भी कितनी होगी? एट पॉइंट इन्फिनिटी उस बॉडी की एनर्जी जिसको यू बोलते हैं इक्वल टू कितना? जीरो। क्लियर है बेटा? अब यदि हम इस बॉडी को इन्फिनिटी से ग्रेविटेशनल फील्ड के किसी पॉइंट तक ले करके आते हैं, अगर इन्फिनिटी से हम इसे ग्रेविटेशनल फील्ड के किसी पॉइंट तक ले करके आते हैं, ठीक है बेटा, तो हमें कुछ काम करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? कुछ काम, वर्क करना पड़ता है। We have to do some work. Infinity से ग्रेविटेशनल फील्ड के किसी पॉइंट तक लेके आने में हमें कुछ काम करना पड़ता है। डन। सपोज आप मास एम को लेकर के आ रहे हो किसी पॉइंट पर, इस पॉइंट की डिस्टेंस है स्मॉल are, तो अगर आप एम मास को लेके आने में कितना वर्क करते हो? डब्ल्यू। बोलो यस और नो। आप कहाँ तक लेकर के आए हो? इन्फिनिटी से पॉइंट पी तक, इन्फिनिटी से पॉइंट पी तक। क्लियर है? तो डब्ल्यू वर्क करना पड़ा इन्फिनिटी से किसी पॉइंट पी तक लाने में, तो यूनिट मास को लाने के लिए कितना काम करना पड़ेगा? W upon M, W upon M. तो ये यूनिट मास को लाने में किया गया काम ही कहलाएगा gravitational potential. This is W by M. What is gravitational potential? The work done to bring a unit mass from infinity to a point of gravitational field. किसी यूनिट मास को इन्फिनिटी से ग्रेविटेशनल फील्ड के किसी पॉइंट तक लाने के लिए जितना काम करना पड़ता है उसे क्या बोलते हैं आप?
उसे क्या बोलते हैं आप? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बोलते हैं। क्लियर हो गया बेटा? हाँ। So once again V is equals to work per unit mass. यदि बात की जाए यूनिट की, so this is joule per kilogram. Unit of gravitational potential is joule per kilogram. Clear? So this is gravitational potential. Now अगर यहाँ से आप W निकाल लें तो W equal to V multiply by test mass, जिसको आप लेकर के आए हैं। What is M here? M is here test mass, जिसको आप लेकर के आए हैं। क्लियर बेटा?
Yes sir.
सो ये वर्क आ जाएगा। वर्क मतलब एनर्जी, वर्क मतलब एनर्जी, और इस पूरी एनर्जी का नाम आ जाता है W is called gravitational, gravitational potential energy. क्या कहलाएगा बेटा? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो ये एनर्जी कहलाई जाएगी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो ग्रेविटी जिस एनर्जी को पजेस करती है किसी बॉडी के ऊपर, वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है। क्लियर? हम्म, देखिए जैसे आपके पास कोई अर्थ है, अर्थ का मास है एम ई, और यहाँ पर एम मास का ऑब्जेक्ट है, और जैसे ही एम मास का ऑब्जेक्ट छोड़ा जाता है ये डाउनवर्ड आकर के गिरता है। ठीक है ना, ये डाउनवर्ड आकर के गिरा करता है। क्यों? क्योंकि इसके पास ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, उस एनर्जी को लेके ये काम करता है। क्लियर? उस एनर्जी को लेकर के ये काम करता है। तो चलिए पढ़ते हैं आगे का derivation. What is gravitational potential? अब हम पढ़ते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता है। So gravitational potential is the amount work done in bringing a unit mass from infinity to that point without acceleration. Okay, so gravitational potential क्या है? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल जो है अमाउंट ऑफ वर्क डन है in bringing positive, sorry, in bringing a body of unit mass, unit mass की बॉडी को कहाँ से कहाँ लाने में, कहाँ से कहाँ लाने में, इन्फिनिटी से किसी पॉइंट तक लाने में, है ना। हम्म, इन्फिनाइट टू एक पॉइंट तक लेकर के आने में। चलिए देखिए।
तो कैसे करते हैं इसको हम लोग, भी मैंने आपको पढ़ाया, इसको करने के हालाँकि कई तरीके हैं। तो V is equals to W by M, मैं सिंपल डेरिवेशन से आपको बताऊँगा आपको। देखिए मैंने आपको सिखाया कि V is equals to W upon M, बोलिए होता है कि नहीं होता? Now as V equals to W by M and you know one by M को बेटा बाहर कर लो and W is equals to होता है integration F dot D R. बोलिए होता है कि नहीं होता? F dot D R, integration F dot D R. So ये कितना हो जाएगा? One by M F dot D R की value one by M F dot D R. अब एक काम और करिए आप यहाँ पे थोड़ा सा, आप यहाँ से एम कांस्टेंट को अंदर ले जाइए। So you have F by M, कोई बुराई नहीं है, force per unit mass dot D R, and you know force per unit mass is called intensity I dot D R. बोलिए यस कि नो? अब आप जानते हैं कि हम जो आर की वैल्यू लेकर के आ रहे हैं, जो ये मेन आपका मास है कैपिटल एम, और शुरुआत में आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे था? इन्फिनिटी पे था, और आप इसको ग्रेविटेशनल फील्ड के किसी पॉइंट पी पर लेकर के आ रहे हैं, दैट इज आर. मतलब आर का वेरिएशन कहाँ से कहाँ हो रहा है? इन्फिनिटी टू पॉइंट पी, मतलब इन्फिनिटी टू आर हो रहा है। हो रहा कि नहीं हो रहा? So infinity to R variation हो रहा है। नाउ वैल्यू पुट कर दीजिए, इन्फिनिटी टू आर. आई की वैल्यू क्या होती है बेटा? Capital G capital M R square, है ना, capital G M upon R square. तो यहाँ पे हमारे पास में आ जाएगा capital G M upon R square और ये डी आर लग जाएगा बेटा। क्या लग जाएगा ये? D R. Okay, yes की नो? ओके, देखिए यदि आप थोड़ा सा यहाँ पे इलेबोरेट करना भी चाहें तो यहाँ पे mod I mod D R cos zero. क्यों? क्योंकि इंटेंसिटी की भी डायरेक्शन अंदर की तरफ होती है और जो आप डिस्प्लेसमेंट दे रहे हैं वो भी कहाँ है? अंदर है। तो थीटा कितने डिग्री बन जाएगा बेटा? Zero degree. तो जो फॉर्मूला होता है वेक्टर ए डॉट बी का, that is equals to mod A mod B cos theta, तो cos zero degree equal to one हो जाएगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? हेलो।
क्लियर कि नॉट क्लियर बेटा? Okay, so I D R cos zero की वैल्यू वन हो गई, तो ये आई की वैल्यू, यहाँ डी आर की वैल्यू। ओके बेटा, अब जी एम यहाँ से कांस्टेंट है, बाहर ले लीजिए, आपके पास क्या आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर इंटीग्रेशन इन्फिनिटी से लेके आर तक one upon R square D R. Clear? Now one upon R square को कैसे इंटीग्रेट करेंगे? One upon R square d r may be written as r to the power minus two d r, this is equals to r की power minus two plus one upon minus two plus one, this is equals to d r. R के रिस्पेक्ट में कर रहे हो ना, आर के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, डी आर है। क्लियर? आर की power minus two d r. Clear? तो minus two plus one upon minus one. Okay, this is equals to minus one by r, because minus ऊपर चला जाएगा, आर ऊपर आ जाएगा। Clear? So I am writing here G M, finally integration कितना आ गया, minus one by r infinite to r. Clear बेटा? Infinite to r. Clear? Yes, so minus बाहर ले लीजिए, so minus G M and limit is one by r infinite to r. Uh, so place the limit minus G M, R की जगह आर रखेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, and one upon infinity that is equals to zero. तो minus G M one upon r minus zero, so answer minus G M upon r. Clear बेटा? So V gravitational potential equal to minus G M upon a small r at a point r from the point mass m, source mass m. Clear है बेटा? तो m मास के कारण r डिस्टेंस पर जो पोटेंशियल निकलेगा that is equals to minus G M upon r. Clear है? अब यहाँ पे माइनस साइन ये बता रहा है कि जो बॉडी है वो अट्रैक्शन फील कर रही है। क्या फील कर रही है बेटा? अट्रैक्शन। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब यहाँ पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी भी हम तुरंत के तुरंत निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? You know V equals to energy per unit mass, per unit mass. Clear कि नॉट क्लियर?
तो आपने मान लीजिए कैपिटल एम मास की एनर्जी में आपने यहाँ पे टेस्ट मास एम रखा है, तो इस पॉइंट पर कितनी एनर्जी बनेगी देखिए, तो इस पॉइंट पर पोटेंशियल निकालिए, पोटेंशियल कितना होता है, minus G capital M upon R. So R square नहीं होता है बेटा, आर होता है पोटेंशियल। ओके, सो यहाँ से, यहाँ से V equals to W by M, so W equals to V into M, तो V की वैल्यू पुट कर दीजिए minus G capital M upon small r multiplied by small m, this become W. Okay बेटा, so W equals to minus G capital M small m by R. So this is called gravitational potential energy, known as W, known as U, and formula is minus G M M upon R. Energy negative आ रही है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये बॉडी अर्थ के बाउंडेशन में है, एडिक्शन में है। एडिक्शन नेगेटिव एनर्जी को शो करता है। क्लियर बेटा? हाँ, तो यहाँ पे जो एनर्जी आएगी minus G M M by R, और पोटेंशियल तो मैंने आपको बता ही दिया, right? Hello, so minus G M M by R, ये होगी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कितना होगा, minus G M by R. Infinity पर पोटेंशियल की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है, that is maximum value of potential. Infinity पर आपकी पोटेंशियल की वैल्यू क्या निकल रही है, मैक्सिमम निकल रही है। बाकी फोर्स का डेरिवेशन, इंटेंसिटी का, पोटेंशियल का और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का डेरिवेशन आपने देख ही लिया है। कोई प्रॉब्लम बेटा? Okay, so gravitational potential is a scalar quantity. ये कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। इसकी एसआई यूनिट जूल पर किलोग्राम मैंने पहले ही बता दिया, because V equals to W by M, तो W की यूनिट जूल और ये किलोग्राम। डायमेंशन इसकी वही होगी, आप निकाल सकते हैं। वर्क से मास को डिवाइड कर दें तो वर्क की होती थी M L two T T पर minus two, okay, and, uh, kilogram mass की हो जाएगी एम, एम से M cancel, so M zero L two minus two, done. Okay, अब देखिए एक डेरिवेशन है जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी को एक अलग तरीके से रिलेट करता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी से। कैसे रिलेट करेंगे हम इस चीज़ को जान लीजिए, नोट कर लीजिए, I is equals to negative of D V by D R.
दो रिलेशन आप नोट कर लें। I is equals to negative of d V by d R. देखिए आपने क्या क्या फाइंड किया अभी तक, आपने ये फाइंड किया है कि I is equals to minus G M upon R square और V is equals to minus G M by R. ये दोनों रिलेशन आपके पास में है। बोलिए क्लियर? ये दोनों रिलेशन हमारे पास में है। अब आप देखिए, यदि मैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल को with respect to radius differentiate कर दूं तो क्या मिल जाएगा मुझे? मतलब मैं आपके सामने dv by D R निकालने जा रहा हूं, तो ये हो जाएगा d by d r minus of G M by R. क्या ये सही है? तो माइनस जी एम कॉन्स्टेंट है, बाहर हो जाएगा, और डी बाई डी आर के पास क्या बचा बेटा? आर की power minus one, because R ऊपर आ जाएगा तो आर की power minus one. So minus G M, formula लग जाएगा एन एक्स की पावर एन माइनस वन। तो ये कितना हो गया हमारे पास? This is equals to minus G M और ये minus one upon R square. So this is equals to positive G M by R square. Clear कि नॉट क्लियर? तो आप क्या निकाल रहे हैं? D V by D R. तो आपके पास D V by D R कितना आ चुका है? G M upon R square आ चुका है। अब ध्यान से देखिए, क्या d V by d R negative of intensity नहीं है? यस, मतलब पोटेंशियल का जो डिफरेंशिएशन होगा वो आपको इंटेंसिटी का नेगेटिव वैल्यू देगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो चलिए यहां से dv is equals to मैं लिख सकता हूं negative I dot d r. Okay भाई, डी आर ऊपर चला गया तो I dot d r. Clear कि not clear? Now dv का इंटीग्रेशन कर देंगे तो integration dv is equals to negative of I dot d r. यही तो हमको प्रूव करना था। और dv का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा? V। dx का x होता है तो dv का v हो जाएगा, is equals to negative I dot d r. तो ये बन गया हमारा पोटेंशियल का correct derivation, v is equal to I dot d r. यहाँ पे नेगेटिव भी लगाना चाहिए। ओके ओके, तो क्या देखा आपने? आपने ये देखा कि एक चीज आपने देखी, minus I equal to D V by D R देखा आपने, तो I is equal to negative D V by D R. तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं gravitational intensity equal to negative of, बेटा जब भी टर्म डिफरेंशिएशन का आता है ना तो वहाँ पे एक चीज यूज होती है, इसको हम बोलते हैं ग्रेडियंट। क्या बोलते हैं बेटा? ग्रेडियंट मतलब change, gradient of gravitational potential. इस वर्ड को अच्छे से देख लीजिए, ये आपको परेशान करेगा कि ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी जो होती है वो किसके इक्वल होती है, negative of, uh, gradient of gravitational potential के इक्वल होती है। Clear? Negative gradient of gravitational potential के इक्वल होती है। क्लियर कि नॉट क्लियर? एक मिनट शॉर्ट। तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं बच्चों, इनको संभाल करके नोट कर लीजिए। dv equal to dv upon dr equal to minus I, so I equals to minus dv by dr और v is equals to integration minus I dot dr। तो क्या लिखा है, I equals to minus dv by dr, मतलब कि नेगेटिव पोटेंशियल ग्रेडियंट, ऊपर पोटेंशियल dr लगा मतलब ग्रेडियंट, मतलब negative gradient of potential is equal to gravitational field intensity. Clear? मतलब कभी भी आपको अगर पोटेंशियल का फंक्शन दिया है और आपको इंटेंसिटी निकालना है तो आप क्या कर देंगे, dv by dr कर देंगे, नेगेटिव कर देंगे। ठीक। Minus sign, the negative sign indicates that direction of gravitational field intensity is in the direction of decreasing potential. मतलब ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन में आपका जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, डिक्रीज होगा। देखिए आपको याद होगा सबसे ज़्यादा पोटेंशियल जीरो पे होता है मैक्सिमम, बोलिए हाँ। फिर यहाँ नेगेटिव, फिर यहाँ और नेगेटिव, डबल नेगेटिव मान लो। यदि यहाँ पे माइनस थ्री है तो यहाँ पे माइनस फाइव है, तो आप क्या देख रहे हैं, पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है। Clear? So I is equals to minus D V by D R, ये चीज़ बताता है कि इंटेंसिटी के डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज होता है। चलिए अगला है हमारा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफरेंस। <clears throat> तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, इसको कैसे समझिए कि आपके पास में दो पॉइंट हैं, है ना, दो पॉइंट है आपके पास में, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है। तो ये आपके पास में पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा? वी बी इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा? वी ए जाहिर सी बात है ये दूर वाला पॉइंट है तो यहाँ पर पोटेंशियल ज़्यादा होगा और यहाँ पर पोटेंशियल कम होगा, ठीक है। तो अगर आप पार्टिकल को बी से लेकर के चल के ए तक ला रहे हैं तो change in potential, gravitational potential difference equal to V B minus V A, ठीक है, V B minus V A. It is defined as the work done to move a unit mass from one point to another point in any gravitational field, ठीक है ना। क्योंकि अब जब आप किसी पॉइंट पर निकाल रहे थे आप इन्फिनिटी से ला रहे थे, बट जब आप डिफरेंस की बात कर रहे हो तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाओगे, तो ये वहाँ तक का डिफरेंस हो जाएगा। So V B minus V A is equals to कहाँ से कहाँ लेकर के आओगे आप पार्टिकल को, बी से लेके ए तक लेकर के आओगे, मतलब है ना। तो इसकी वैल्यू आप डायरेक्ट रखिए, देखिए क्या हो जाएगा, minus G M upon R B. अभी पढ़ा है ना मैंने, minus G M by R होती है पोटेंशियल की वैल्यू, और एक माइनस और, और एक माइनस खुद के फॉर्मूले का G M upon R A, okay. तो यदि आप माइनस साइन कॉमन ले लें, so this will be G M upon R B minus minus G M upon R A, clear. या माइनस साइन कैंसिल, क्या बोल रहे हो? नहीं, अलग अलग रेडियस है ना, क्लियर, अलग अलग रेडियस है, ओके। तो यदि आप इसको माइनस साइन मल्टीप्लाई कर दें तो आप लिख सकते हैं G M upon R A minus G M upon R B, ये भी लिख सकते हैं आप पोटेंशियल को, change in potential delta V, gravitational potential difference, clear, okay. हाँ, तो अगर आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर मास को लेकर के जा रहे हैं तो वहाँ पर आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफरेंस काउंट होगा। डन। चलिए अब लास्ट है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफरेंसेस का, सॉरी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का सुपरपोजिशन। सो ये रूल ये होता है कि अगर आपके पास बहुत सारे पोटेंशियल हैं V one, V two, V three, तो किसी पॉइंट पर जो टोटल पोटेंशियल होता है वो सबका सम होता है। तो gravitational potential due to a number of particles is given by scalar addition of all that potentials. So total potential V equal to V1 plus V2 plus V3 up to up to up to Vn. Clear?
So V equals to सबको जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा? Minus G M one upon R one plus minus G M two upon R two. Similarly इस तरीके से अगर आप माइनस जी कॉमन ले सकते हैं और सिग्मा के अंदर किसको फंसा दीजिए, मास वेरिएबल को और आई वेरिएबल को, आर वेरिएबल को। क्लियर कि not clear? So so many things are there, हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं। तो ये हो गया हमारा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कंप्लीट यहाँ पे। देन इसके बाद हमारा आता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। हालाँकि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी मैंने आपको पढ़ा दी है, है ना। क्या होता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का formula? Minus G M M upon R, G M M upon R, clear? M M, capital M small M, capital M small M upon R, ठीक है, जिसको हम यू भी बोलते हैं, इसको हम डब्ल्यू भी बोलते हैं। एफ डॉट डी एक्स से भी इसको कर सकते हैं, या आपको जैसा मैंने अभी कराया उस तरीके से भी आप कर सकते हैं कि सबसे पहले आप क्या निकाल लीजिए, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल निकाल लीजिए, वी की वैल्यू, और फिर एम मास को आप लेकर के आएँगे तो एम मास के लिए जो एनर्जी बनेगी वो बनेगी minus G M M upon R. Clear? तो यहाँ पे आपने क्या किया था, जब डेरिवेशन कर रहे थे तब आपने आई के साथ किया था, और आई बनाने के लिए आपने फोर्स पर यूनिट मास को आपने एफ अपॉन एम को आई बना दिया था। बट यहाँ जो डेरिवेशन हमने किया है इस अपने पीडीएफ में, तो आप देखिए W is equal to directly F dot D X. Clear कि not clear? F dot D X and F की value G M M upon X square directly. तो इसको मैं कर देता हूँ, कोई बुराई नहीं है इसमें करने में। तो हमें क्या निकालना है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की फीलिंग को बस समझ लीजिए, आ जाएगा आपके पास। ऊपर वाले तरीके से भी आप डेरिवेशन कर सकते हैं, मतलब पहले वी निकालेंगे फिर डब्ल्यू निकालेंगे। अभी का तरीका क्या है, ये आपके पास एक मास रखा हुआ है कैपिटल एम, आपके पास इन्फिनिटी पे कोई मास है स्मॉल एम, इसको आप एट ए डिस्टेंस आर पर ले जाना चाहते हैं। क्लियर? तो आप क्या करेंगे, इस पर फोर्स लग रहा होगा, उस फोर्स के इम्पैक्ट में इसको आप लेकर के आएँगे। So W is equals to integration of F dot D X.
Yes, so F की वैल्यू कितनी हो जाएगी, G capital M small M upon, यदि डिस्टेंस मेरी मान लीजिए यहाँ तक की एक्स है किसी मोमेंट पर, क्योंकि मैं आर पे तो बाद में लेके आया हूँ, शुरू में मेरी डिस्टेंस किसी जगह पर इस मास से क्या रही होगी, एक्स रही होगी। ओके, सो एक्स को मैं कहाँ से ला रहा हूँ, इन्फिनिटी टू आर। ओके, तो G capital M small M बाहर हो गए, इंटीग्रेशन के अंदर बचा one upon x square and this is infinity to R. So G capital M small M one upon x square का इंटीग्रेशन करेंगे, यानी कि एक्स की पावर माइनस टू इन्फिनिटी से लेके R. So G capital M small M क्या बन जाएगा बेटा, एक्स की power minus two plus one upon minus two plus one infinity to R. So this will be G capital M small m x की power minus two plus one मतलब एक्स की पावर माइनस वन अपॉन में माइनस वन इन्फिनिटी से लेके आर। सो माइनस बाहर जाने दीजिए, so minus G M M M आ गया और एक्स की पावर माइनस वन को one upon x infinity to R. So value put कर दीजिए, minus G capital M small m one upon R minus one upon infinite. So this will be minus G capital M small m one upon R minus zero. So ये हो गया minus G capital M small m upon R. This is work done. Clear? M mass को इन्फिनिटी से किसी पॉइंट तक लाने में किया गया काम। तो देखिए इसका नोटेशन जो होता है यू भी होता है, डब्ल्यू भी होता है, इसको यू से भी शो करते हैं, डब्ल्यू से भी शो करते हैं। और ये एनर्जी निगेटिव आ रही है। निगेटिव साइन मैं फिर से बताऊंगा कि ये बताता है कि कोई भी बॉडी जो है वो, अ, रिस्पेक्ट में क्या महसूस करती है, अट्रैक्शन महसूस करती है, और इसलिए अट्रैक्टिव नेचर से खींची हुई चली आती है बड़े मास की तरफ। इस वजह से यहाँ पे निगेटिव साइन आ रहा है। क्लियर है? यदि आप यहाँ पे मास ऑफ अर्थ रख देंगे तो ये रिलेशन अर्थ के लिए बन जाएगा, and this will be gravitational potential energy for earth, G हो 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 R G M E small M upon क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पे स्मॉल are.
समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? अगर अर्थ के लिए आप बात कर रहे हैं, अर्थ का मास कैपिटल एम है और अर्थ के कैपिटल एम मास के सेंटर से आर डिस्टेंस ऊपर कोई ऑब्जेक्ट स्मॉल एम है, सो इसकी gravitational potential energy minus G capital M E small M upon small R. Clear बेटा? अब स्मॉल are को हम क्या ले सकते हैं बेटा? Small R equals to radius of earth plus H. So U equal to minus G M E small M small R की जगह radius of earth plus H. Okay, any problem? तो ये हो गई हमारी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की definition. Gravitational potential energy is always negative in the gravitational field because the force of attraction is always attractive in nature. Gravitational potential energy is a scalar quantity, SI unit is joule. Dimension formula आपने देख लिया है, एनर्जी है तो एम एल टू टी की पावर माइनस टू ही होगा। यस, अगर इन्फिनिटी पर आप जाएँगे तो आर की वैल्यू इन्फिनिटी हो जाएगी और टोटल मैक्सिमम एनर्जी आपको कितनी मिल जाएगी? जीरो मिल जाएगी। ओके, तो देखा आपने कि इन्फिनिटी पर जो एनर्जी होगी मैक्सिमम होगी वो कितनी हो जाएगी? Zero. Clear? Okay, next, if a body of mass m move position R1 to R2, then change in potential energy is given by. देखिए पहले कितने में थी? R1 में थी, और बाद में किसने में है बेटा? R2 में है। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आपको बताना है। तो मान लीजिए R1 पोजीशन पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी? Minus G M M upon R one. इस पर कितनी हो जाएगी बताइए? Minus G M small M upon R one हो जाएगी कि नहीं होगी? और दूसरी पोजीशन पे कितनी हो जाएगी बेटा? Minus G M small M upon R two हो जाएगी ना। तो अब आपको चेंज निकालना है, तो चेंज निकालने के लिए क्या कर दीजिए, आर टू वाले में से आर वन वाले को माइनस कर दीजिए। Final minus initial means U two minus U one. Clear? Clear कि नॉट क्लियर? तो you to की वैल्यू रख दीजिए minus G M small M upon R two और माइनस एक और minus G M small M upon R one, minus minus plus हो जाएगा तो minus G capital M small M upon R two और plus G M small M upon R one. यदि आप यहाँ पे जी एम एम कॉमन ले लें, जी एम स्मॉल एम यदि आप कॉमन ले लें तो क्या बच जाएगा? One upon R one minus one upon R two. बोलिए समझ में आ रहा है?
तो बच्चों ये हो गई हमारी चेंज इन एनर्जी या change in gravitational energy delta U. अब ये रिलेशन तो मैंने आपको बता ही दिया है कि energy equal to mass into potential. शुरुआत ही मैंने इससे की थी। कैसे की थी? Potential equal to energy per unit mass. तो यहाँ का मास से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो U equal to कितना आ जाएगा? M into we. Clear? तो ये रिलेशन हो जाता है यू एम वी के बीच में। सब कुछ हमने कवर कर लिया आज की क्लास में। आज की क्लास में हमने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कवर कर लिया है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कवर कर लिया है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे एस्केप वेलोसिटी, ठीक है ना। अब इसके बाद हमारी एस्केप वेलोसिटी बच जाती है, तो नेक्स्ट टॉपिक में हम एस्केप वेलोसिटी एंड then उसके बाद में हम Kepler's law of motion, Kepler के मोशन के लॉ हम कवर करेंगे, ठीक है।